राधे राधे महाराज जी। महाराज जी सोलह वर्ष हो गए देश सेवा में हूँ। महाराज जी अब मन अशांत रहता है। महाराज जी बहुत रोने का मन होता है, सोचता हूँ मेरे, मेरा कोई नहीं है, सब खत्म हो गया है। सोचता हूँ घर वापस आ जाऊँ, शायद शांति मिल जाए।
आपका रिटायर कब है?
समय पूरा हो गया था।
समय हो गया तो वापस आ जाओ, बढ़िया। आप रिटायर हो जाओ और पूरा करके अपनी जो समय पूरी, तो पेंशन तो मिलेगी ना, पेंशन तो मिले, हाँ तो बस फिर।
गुरु जी मन स्थिर नहीं रह पाता गुरु जी का।
हाँ देखो, आपको सच्ची बात बताएं, मन को चाहिए आनंद, और अनंत जन्मों से हम इसे आनंद ढूंढने की गलत दिशा में ले गए, विषयों की तरफ। भोगों में, विषयों में, रुपयों में, पैसों में, पदों में हम आनंद देखना चाहते हैं, तो आज तक नहीं मिला। आप देख लीजिए कौन सा ऐसा भोग है जो आपने ना भोगा हो, क्या आनंद है? एक नवीन तृष्णा है कि पुनः उसको भोगूं, शायद भोगों में सुख मिल जाए। लेकिन जीवन पूरा का पूरा व्यतीत कर दो, फिर भी आपकी ये अशांति मिटने वाली नहीं, ये तभी होगी। गोस्वामी तुलसीदास जी बड़े अनुभवी महापुरुष हैं, उन्होंने लिखा, तब लगी कुशल न जीव कहूं, सपने हूं मन विश्राम, जब लगी भजत न राम कहूं, शोक धाम तजी काम। समस्त शोकों को प्रदान करने वाले इस काम का त्याग करके जब तक भजन नहीं होगा तब तक स्वप्न में भी मन विश्राम को प्राप्त नहीं हो। तो भगवान की बड़ी कृपा कि आप हमारे राष्ट्र सेवा में जीवन अर्पित किए। अब रिटायर होने का समय आ गया तो आप रिटायर हो जाइए और अब जीवन को भगवान के चरणों में अर्पित कर दीजिए। नाम जप करना, परिवार में रहना, पूरे परिवार को भी भगवान का स्वरूप समझना, बड़े बुजुर्गों की सेवा करना और नौजवानों को राष्ट्रभक्ति की शिक्षा देना। जहां तक बन सके, जैसे आप समर्पित हुए ऐसे दस बीस और समर्पित करवाओ गांव के, उनको तैयार करो। दौड़, आप जानते हो क्या क्या चाहिए, वो तैयारी करके उनको पुष्ट करके राष्ट्र सेवा में समर्पित करो और खुद भगवत चरण चिंतन में अपने आप को, तो विश्राम मिल जाएगा। देख लेना, राष्ट्र सेवा कोई साधारण सेवा नहीं जो आप करके आ रहे हैं, बहुत बड़ी सेवा है। बस इसको ईमानदारी से राष्ट्र सेवा के ही भाव से किया जाए तो अगर राष्ट्र सेवा में भी प्राण चले जाएं और नाम जब चल रहा है राधा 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 और भावना अपने राष्ट्र के प्रति है, तो अगर नाम जप चल रहा है तो उसको भगवत प्राप्ति होगी, और अगर नाम जप नहीं चल रहा और शरीर छूटा तो स्वर्ग की प्राप्ति होगी। अर्जुन जी को कहा है कि अगर जीतोगे तो पृथ्वी का भोग करोगे, अगर शरीर पूरा होगा मरोगे तो स्वर्ग का राज्य भोगोगे।
लेकिन अगर भगवान का भजन हो गया तो स्वर्ग से भी ऊँचे भगवान के धाम को भगवान की प्राप्ति होगी। तो आपका बढ़िया कृपा रही कि अभी शरीर सुरक्षित है तो उसको आप घर वालों की सेवा सुख में लगाओ और नाम जप करते हुए भगवान की प्राप्ति, और गाँव में रहते हुए दो चार दस लड़के तैयार करके जवान भारत की सेवा में भेज दो तो मन को बहुत बढ़िया सुख मिल जाएगा, शांति मिल जाएगी। सच्ची बात तो है कि जब तक मन भगवान से नहीं जोड़ा जाएगा तब तक इसको विश्राम नहीं मिलेगा। या हम जिस जिस से मन को जोड़ते हैं वहाँ वहाँ से मन अशांत हो जाता है। देख लो ना, जिन जिन भोगों को आप भोगते हो उसके बाद तुरंत उसको नवीन भोग चाहिए, ये नहीं अब वो चाहिए वो चाहिए। अगर सुख मिला होता तो ये बात खत्म हो जाएगी और मन एकदम शांत हो जाए। वो मिलेगा भगवान में, वो अन्य जैसे केवट जी को मिला, भगवान के चरण धो रहे, अति आनंद उमग अनुरागा। तो आप कह रहे हैं अब कछुनाथ न चाहिए मोरे, अब नहीं चाहिए। ये मिला सुख भगवान के नाम में, भगवान के रूप में, भगवान के चरणों का जो सुख मिलता है, यही मन को विश्राम देता। बढ़िया अवसर आपका है, निकल जाओ, अब अवसर है भगवान के चरण। हाँ।
विष्णु प्रिया जी, राजस्थान। राधे राधे महाराज जी। महाराज जी, जब जीवन में प्रतिकूलता थी तब भी भजन बन रहा था, अनुकूलता हुई तब भी बन रहा था, पर कुछ समय से वैसा भजन नहीं बन रहा जैसा हो रहा था। हृदय में बहुत जलन होती है कि हमसे कहाँ त्रुटि हो गई है, कुछ समझ नहीं आ रहा महाराज।
हम्म, दो बातें देख ले। पहले तो देखे किसी वैष्णव का अपराध तो नहीं बना, वैष्णव निंदा, वैष्णव निंदा सुनना या किसी वैष्णव के प्रति दोष दर्शन। और दूसरा है कि हमारा आहार गलत हो गया, आहार जैसे गलत हो गया तो फिर दो चार दिन विक्षेप पड़ेगा। लंबा विक्षेप पड़ रहा है तो वैष्णव अपराध है, दो चार दिन का विक्षेप पड़ रहा है तो आहार का है। थोड़ा आहार गलत होने पर फिर भजन में, और एक घंटा दो घंटा का विक्षेप होता है वो गुणों का होता है। जैसे सतोगुण तो खूब भजन में मन लगा, रजोगुण तो भोगों की इच्छाएँ जागृत हुई, तमोगुण तो बिल्कुल भजन में मन नहीं लग रहा। तो ये गुणों का है, जो सतोगुण रजोगुण तमोगुण, इसका चक्र का है। अगर दो चार दिन में भजन में विक्षेप पड़ रहा है तो भोजन का है, और अगर लंबा चल गया तो वैष्णव अपराध है। फिर देख लीजिए, कोई ना कोई वैष्णव अपराध बन जाने पर फिर बड़ा ही सूक्ष्म वैष्णव अपराध होता है। किसी वैष्णव का दोष दर्शन हो जाने से भी भजन में बाधा आ जाती है, क्योंकि हम बाहरी रूप देखते हैं, आंतरिक उनकी क्या स्थिति हम क्या जाने। तो वैसे हमें तो किसी की निंदा नहीं करनी, पर जानबूझकर हमें ना निंदा सुननी है वैष्णवों की, ना करनी है, क्योंकि ये बहुत हानिकारक है। इससे भजन रुक जाता है, इससे भजन में रुचि खत्म हो जाती है। तो ढूंढ लीजिए आप, अगर आपको ना समझ में आए तो ठाकुर जी के सामने बैठकर प्रार्थना कीजिए, तो आपकी याद में आ जाएगा कि आपसे क्या गलती हुई।
अखिलेश मिश्रा जी,
राधा वल्लभ श्री हरिवंश।
राधा वल्लभ श्री हरिवंश गुरुदेव, आपके चरणों में दंडवत प्रणाम। गुरुदेव, प्रेम लक्षणा भक्ति की प्राप्ति कैसे प्राप्त होती है महाराज जी?
जब हमारा संपूर्ण भाव आराध्य देव के चरणों में समर्पित होकर हृदय में हम देखें हमारी कहीं भी ममता आसक्ति नहीं रह गई। जो प्रेम का प्रादुर्भाव होता है तो प्रेम कामना रहितम, इष्ट से किसी भी तरह की कोई भी कामना ना हो। प्रेम शब्द के लिए प्रेम लक्षण भक्ति आपने पूछा, उसके विषय की चर्चा हो रही। प्रेम में अपने सुख का संपूर्णतया त्याग हो जाता है। अपने सुख का मतलब है देह सुख, मन का और इंद्रियों के द्वारा जो भोग सुख और जो भी देह संबंधी रिश्ते नाते, सबकी ममता ताग बटोरी, मम पद मन ही बाँध बरडोरी। अब प्रियालाल से बढ़कर हमारे लिए कोई नहीं है। प्रियालाल ही हमारे सुख हैं, प्रियालाल ही हमारा जीवन है। वो जैसे हमें रखते हैं, जोई जोई प्यारो करे सोई मुहि भावे। जहां रखते हैं, जहां जहां राखत हो त्यों त्यों रहियत हो हरि, ज्यो ज्यो राखत हो त्यों त्यों रहियत हो हरि। जा राखो ता रहो मान सुख रास है। जहां आप रखोगे आपके होके रहेंगे और मैं सुख का अनुभव करूंगा, क्योंकि आपकी इच्छा है। हमारी इच्छा तो सिर्फ अब आपके चरणों में अर्पित हो गई, हमारी कोई इच्छा नहीं। जाही ना चाहिए कबहु कछु, तुम सन सहज सनेह, बसहु निरंतर तासुर, सो राउर निज गेह। जिसे कभी कुछ प्रभु से नहीं चाहिए, सहज अनुराग है, उसके हृदय में भगवान मूर्तिमान होकर प्रकाशित हो जाते हैं। तो प्रेम मार्ग में सबसे पहली बात, पांच बातें नारायण स्वामी ने कही कि यदि प्रेम लक्षणा भक्ति प्राप्त करनी है तो ये पांच बातें नहीं होनी चाहिए। नारायण हरि भजन में ये पांचों न सुहात, विषय भोग निद्रा हंसी जगत प्रीति बहु बात। विषय भोग नाना प्रकार के पदार्थ, नाना प्रकार के इंद्रियजन्य काम आदि संयोग, उसके लिए सब फीके लगने लगते हैं। जब नाम जप और गुरुदेव के द्वारा दिया हुआ मंत्र जप और प्रभु की लीला कथा श्रवण, तो इससे सब पाप नष्ट होते हैं। जब हृदय निर्मल होता है और भगवत मिलन की तड़प पैदा हो जाती है, तो फिर उसे कुछ सुहाए नहीं। खान पान ते भावे है, नहीं कोमल वसन सुहावे है, सब विषय लगे ते ही खारा है, हरियासिक का मग न्यारा है। जो भगवान से प्रेम करने के लिए चला, उसका देह भाव मिटने लगता है। खाना पीना है सब केवल प्राण पोषण के लिए पाता है भगवत प्रसाद, स्वाद बुद्धि खत्म हो जाती है। तो विषय भोग, किसी भी इंद्री के संयोग से जो विषयों से सुख मिलता है, वो उपासक जो प्रेम प्राप्त करने के लिए वो उनको रमा विलास रमा विलास लक्ष्मी जी का माया का जो विलास है, जो भगवान के अनुरागी जन है, वो उसको स्वीकार रमा विलास, राम अनुरागी, तजत बमन जिम जन बड़ भागी, वो बमन के समान उसका त्याग कर। अगर ऐसी स्थिति नहीं है तो हमें ऐसी स्थिति लानी है। एक होता है कर्तव्य होता है होता है एक विषय भोग। अब कर्तव्य है प्राणों का पोषण करना तो ठाकुर जी को भोग लगा के पा लेते हैं। एक स्वाद पूर्वक पाना। कर्तव्य है गृहस्थ में संतानोत्पत्ति करना और एक है विचार करना। अलग अलग दृष्टि हो जाती है। कर्तव्य का पालन करते भक्त, मान लो गृहस्थ भक्त है तो उसे अपने कर्तव्य का पालन करना है। हर समय वो एक निराशा में पहुँच जाता है। आशा केवल एक भगवान की, संपूर्ण जगत से निराश, प्रेम प्रकट होने के लिए। नैराश्यम परमम सुखम, आशा ही परमम दुखम, नैराश्यम परमम सुखम। कुछ अच्छा नहीं लगता। विषय भोग, निद्रा, रात में थोड़ी देर सो, उठ के बैठ जाए, भजन शुरू। घड़ी में दृष्टि गई, अभी तो ग्यारह बजे, और अंदर ऐसी संतुष्टि हो गई, लगता है हम बहुत पाँच छह घंटे सो चुके, अब खूब भजन हो रहा है। नींद का तमोगुण से नींद आती है, जब बिरही को नींद कहाँ, चैन से टांग पसार करके सोना, ये बिरही के जीवन में नहीं ले, भगवत भक्त के जीवन में नहीं रह जाता। नहीं खान पान ते भावे, नहीं कोमल बसन सुहावे, सब विषय लगे थे। तो विषय भोग और निद्रा निद्रा भी एकांत में बैठ करके जो रोने में सुख है, वो किसी और में सुख नहीं। निद्रा में सुख क्यों लगता है? क्योंकि इंद्रियाँ विषयों का चिंतन छोड़ देती हैं पाँच छह घंटे तो उनको एक विशेष विश्राम लगता है, एक विशेष चैतन्यता जागृत होती है। भक्त जागते हुए विषयों का चिंतन छोड़ देता है तो उसको कोई विशेष परेशानी नहीं रहती। भागवतिक शक्ति के द्वारा वो इस नींद आदि पर विजय प्राप्त कर लेता है। और हँसी, अब किससे विनोद मज़ाक, लोग कहते हैं मनोरंजन के लिए अमुक चीज़ चलाओ, अमुक चीज़ चल। तुम्हारे मन का रंजन जब ठाकुर जी से होगा तो सोचो फिर क्या है संसार के झूठे दृश्य, कितना संसार भूला हुआ है। एक तो वैसे ही पूरा संसार झूठा है, उसमें भी फ़िल्म आदि एकदम झूठी और पैसा दे के तीन घंटा समय लगा के नष्ट करते, भक्तों का ऐसा जीवन नहीं होता। जो प्रेम लक्षणा भक्ति प्राप्त करना चाहता है वो ये सब हँसी मज़ाक, प्रपंच की राज कथा, नाना प्रकार की भोग कथा, ग्राम्य कथा, इन सब कथाओं का त्याग करके भगवत कथा में भगवत चर्चा सुनना, भगवत चिंतन करना, भगवत। तो विषय भोग, निद्रा, हँसी हँसी मज़ाक, मनोरंजन, ये कुछ लोग तो कहते हैं समय काटने के लिए गेम खेलते हैं कि भाई मोबाइल में गेम खेल रहे हैं या पत्ते, ताश पत्ते खेल रहे हैं या बैठ के प्रपंच या कोई टीवी बोले चलो समय काट लिया जाए। भक्तों के पास समय है नहीं।
वो मनाते हैं कि समय और बढ़ जाए और संसारी लोग समय काटना चाहते हैं। अच्छा संसारी लोग चार से मिलकर सुखी होते हैं और भक्त अकेला सुखी होने के लिए चेष्टा करता है कि मेरे पास कोई ना आवे, मेरा अगर नाम जब छूट जाएगा, कोई आएगा, बातचीत करेंगे तो कोई ना आवे मेरे पास। प्रेम लक्षणा भक्ति के लिए। तो निद्रा, हँसी और जगत प्रीति, संसार के रिश्ते नाते सब उसे ढकोसला लगने लगते हैं। ये सब झूठे हैं। श्रुत बनितादि जान स्वार्थ रत, ना करुणे सभीते अंत ही तो ही तजेंगे पामर, तू न तजय बहीते, मन पछतई है अवसर बीते। इन सब रूपों में भगवान है, कोई पत्नी नहीं, कोई पुत्र नहीं, कोई पिता नहीं, कोई माता नहीं, एक वही वासुदेव भगवान सब रूपों में अपने को बना के खेल रहे हैं। छुपा छुपी का खेल मेरी पत्नी के रूप में भी, मेरे पुत्र के रूप में मैं पहचान नहीं पा रहा, मेरे भगवान ही सब रूपों में खेल रहे हैं। भक्त जगत प्रीति नहीं करता, भगवत प्रीति करता है। भगवत प्रीति होती है, नाते नेह राम के मनियत सुहृद सुसेव्य जहां लो। जितने भी संबंध है भगवान के संबंध से मानते हैं। वंजन कहाँ आंख जे फूटे बहुतक तो भक्त को जगत प्रीति ये संबंध नहीं रह जाता। और बहु बात, उसको मौन अच्छा लगता है। मंत्र चल रहा है, नाम चल रहा है, ज़्यादा बात करना पड़ेगा तो हमारा नाम छूटेगा, मंत्र, उसे मौन अच्छा। बहुत बातें भक्त से नहीं होती, वो तो सार बात, या तो मौन और बोला तो हृदय की ग्रंथि खोला। हाँ, दिव्य ज्ञान संपन्न वार्ता बोधयंता परस्परम भगवत चर्चा, अन्यथा मौन धारण कर। तो जो भगवान का भक्त होता है वो कामना रहितम, प्रेमी भक्त। कोई भी कामना यदि हमारे अंदर अभी है, जगत की मान प्रतिष्ठा की भोगों की, भक्ति कर सकता है साधारण, पर वो अभी प्रेमी भक्तों की श्रेणी में नहीं आएगा। प्रेमी भक्तों की श्रेणी में वही आता है, सकल कामना हीन जे ते राम भगत रसलीन। वो राम भक्ति के, वो हरि भक्ति के रस में लीन हो सकता है जिसकी सारी कामनाएँ। अब ये कामना नष्ट करना छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है। तो हम जब नाम जप करते हैं तो नाम जप के प्रभाव से हमारे अंदर ज्ञान पैदा होता है। जब असत भोगों की कामना सद ज्ञान से नष्ट हो जाती है, तब जिस सद वस्तु का हमने चिंतन किया, मनन किया, उससे हमें प्रीति होने लगती है। प्रभु के नाम से, प्रभु के रूप से, प्रभु के लीला से। अब जैसे आपको श्री जी से कितनी प्रीति है ऐसे पता नहीं चलेगा, पर अभी श्री जी के विषय में कोई बोले उल्टा जरा सा, तो आपके अंदर जो प्रीति होगी वो अपना स्वरूप धारण कर लेगी। तो आपको भी पता नहीं होगा कि आपका हृदय कितना दाह से पैदा हो। ये प्रीति ही है। अपने प्रिय के प्रति तनिक भी अवहेलना, ऐसे पता नहीं चलता कि प्रीति कहाँ है। अपने प्रिय और अपनी श्री जी का कोई फूल, माला, प्रसादी, वस्त्र को, तो हृदय में जो वही, वो प्रीति का अंकुर जग चुका है। हाँ और धाम को देखा एकदम हृदय गदगद हो रहा, मेरे प्रियाजू का धाम है। भक्त को देखा, मेरे प्रियाजू का भक्त है। प्रसादी मिला, मेरे प्रियाजू की प्रसादी। इनसे प्रीति प्रकट होती है। प्रभु का नाम, प्रभु का लीलामृत, प्रभु के भक्तों का संग और संपूर्णतया निष्कामता। ये बहुत बड़ी बात है, निष्कामता बहुत बड़ी बात है। जब कामना रहितम, तब गुण रहितम, त्रिगुणातीत प्रेम हृदय में प्रकाशित हो जाता है। हमारे लिए बहुत बड़ी बात है, लेकिन कहो कृपा ते कहा ना होई, कृपा से सब कुछ हो जाता है। गुरु कृपा, इष्ट कृपा से अपने आप सारी कामनाएँ शांत हो जाती हैं। जब हमारे हृदय में ज्ञान प्रकट होता है, विवेक जिसे कहते हैं, तभी असत कामनाएँ नष्ट हो जाती हैं, क्योंकि फिर सत्ता नहीं रह जाती। बोलो, कौन सा संसार में ऐसा भोग है जो हमारे मन को चलायमान कर रहा है? कौन सा ऐसा भोग है? गंभीरता से देखो, धन प्रिय लगता है वस्तुओं के लिए। धन प्रिय है इसलिए कि उससे वस्तुएँ मिलती हैं, वस्तुएँ प्रिय हैं इसलिए कि इंद्रियों को सुख मिलता है। और कौन सी ऐसी वस्तु है जो हमारी इंद्रियों को आज तक तृप्त कर पाई हो? कोई भोग नहीं, कोई तृप्ति नहीं। बस एक भ्रम जैसा है कि हम खाते चले जा रहे हैं, ऐसा लग रहा है हम बहुत जीवन सुखी है, लेकिन मृत्यु नजदीक आने वाली है। भोगते चले जा रहे हैं, हमें लगता है जीवन सुखी है, लेकिन हमारा सर्वस्व नाश होने वाला है। ये सुख कोई ठिकाने वाले सुख है क्या? जो सच्चिदानंद सुख है वही एक सुख है। जब ये ज्ञान हो जाता है, प्रवचन कर लेना अलग बात, सुन लेना अलग बात, अंदर जब ज्ञान हो जाएगा तो भोगों में रति नहीं रहेगी। भोग भोगते हुए भी भोगों में रति नहीं रहेगी। इसी को तो सच्चा वैराग्य कहते हैं। खा रहा है, पी रहा है, सूंघ रहा है, देख रहा है, भोग रहा है, लेकिन कुछ नहीं कर रहा, कहीं कोई आसक्ति नहीं। जैसे आपका मन प्रभु में लगा हो और जबरदस्ती आपसे नाना प्रकार के व्यवहार के कार्य कराए जाएं तो अरुचि पूर्वक होंगे। कार्य तो हो जाएंगे, भाई महाराज बोल रहे हैं करना है, पर उसमें आपकी रुचि नहीं होगी। ऐसे अरुचि पूर्वक वो विषयों का सेवन करता है। अभी आसक्ति पूर्वक विषयों का सेवन होता है। भक्त का जो सेवन होता है अरुचि पूर्वक होता है। वो ना उसे कोई कर्म अच्छे लगते हैं, ना उसे कोई भोग अच्छे लगते हैं, ना कोई पद व्यवहार अच्छा लगता है, क्योंकि उसे प्रभु अच्छे लग गए ना, अब और कुछ अच्छा नहीं। पर वो ये दिखाता नहीं है, वो ठीक व्यवहार वैसे ही करता है जैसे एक संसारी पुरुष करता है, सबसे मिलना, हंसना, बात करना, पर उसे रुचि नहीं रह गई। उसी वो सच्चा वैराग्यवान वही है, रुचि खत्म, रुचि हो गई प्रभु के नाम की, प्रभु के रूप की, प्रभु की लीला की, तब उसके हृदय में प्रेम प्रकट होता है। और जब प्रेम प्रकट होता है तब फिर दूसरा स्वरूप आ जाता है। यही प्रियालाल बसे होते नेत्रों में, पिय मूर्ति नयनन बसे, ते रस रहा समाय, ये लक्षण सुन प्रेम के, और न कछु सुहाए, और न कछु सुहाए, फिरे अपने रस मातो, कुटुंब देह ते जाए, छूट सब ही विधि नातो, जहाँ जहाँ पी की बात सुने, खोजत तिन गैनन, हित ध्रुव छिन छिन ले प्रेम जल, भरी भरी नयन। कभी वो रुदन कर रहा है कभी एकांत में बैठे प्रभु से आर्त भाव से पुकार कर रहा है, कभी प्रभु को सामने देखकर शांत समाधिस्थ हो जाए बड़ी दिव्यता आ जाती जब प्रेम प्रकट होता है, पर ये कृपा से ही प्रकट होता है, या गुण साधन ते नहीं हुई, तुम्हारी कृपा पाओ कोई कोई, पर ये साधन ज़रूर होना चाहिए जिससे कोई असाधन न प्रवेश कर पावे। नाम जप निरंतर, भगवत लीला गुणगान श्रवण, साधु समागम, इनके द्वारा हम अपने हृदय को सुरक्षित कर लेते हैं। पवित्र कर लेते हैं तो प्रेम भगवान प्रकाशित हो जाते हैं। प्रेम हुआ है कृपा से, पर ये साधन अनिवार्य है, क्योंकि ये साधन नहीं होंगे तो असाधन बने रहेंगे, और असाधन रहेंगे तो प्रेम प्रकट नहीं होगा। प्रेम प्रकट होता कृपा से है, पर ये साधन उसका हेतु हुआ जिससे असाधनों का नाश होकर के हमारा हृदय निर्मल, एकाग्र, शांत होता है। आप सोच पर?
प्रकाश पांडे जी गोरखपुर से। जय श्री राधे महाराज जी। महाराज जी आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। महाराज जी हमने सत्संग में सुना है कि जिसका अंतिम जन्म होता है उसको साधु संग मिल जाता है। महाराज जी साधु संग से तात्पर्य क्या है? प्रकट सानिध्य या कुछ और?
साधु संग तो प्रगट ही सानिध्य के लिए ही है। जब हम जैसे आज आप मिले हमसे तो दो प्रकार का साधु संग होता है। जिसका भजन साधन पहले से चलता होता है, और जब वो भगवत प्रेमी महात्मा या भगवत प्राप्त महात्मा का संग करता है तो उसका तत्काल परिवर्तन हो जाता है। तत्काल उसके अध्यात्म की उन्नति हो जाती है। वो होता है तात स्वर्ग अपवर्ग सुख धरी तुलाय कंग तूल सकल मिल जो सुख लव सत्संग। भगवत प्राप्त महात्मा और भगवत प्रेम की प्रबल उत्कंठा आग लग गई, सत्संग मिलते ही उसका अध्यात्म प्रकाशित हो गया। और एक होता है, जब बहुकाल करी सत्संगा तब ही हो सब संशय भंगा। जब बहुत काल सत्संग करे तो सब संशयों का नाश होकर ये निश्चित होता है कि हमारे मानव जीवन का लक्ष्य भगवान की प्राप्ति है। पर होता साधु समागम से मत कीरति गति भूति भलाई, जब जे जतन जहाँ जे पाई, सो जानो सत्संग प्रभाव। किसी की मति गति कीर्ति जो भी सद्गुण प्राप्त हुए, वो साधु समागम से। अब साधु समागम का निरंतर कैसे सेवन हो? तो साधु समागम तो दस पाँच मिनट, घंटा आध घंटा, पर हमारा जीवन निरंतर साधु समागम में हो। महापुरुषों ने कहा है, साधु संगति करी अनुदिन राति, रात दिन संत महापुरुषों का संग करे तो वो होता है उनकी आज्ञा का संग।
कि जो उन्होंने आज्ञा करी उसके अनुसार हमारा सुबह होगा, उसी के अनुसार शाम होगी, उसी के अनुसार शयन होगा, वैसे ही हमें उठना होगा जैसा वो आदेश कर रहे हैं। हमारा चिंतन सदैव उनकी आज्ञा के अधीन रहेगा तो रात दिन साधु समागम हो रहा है। साधु समागम प्रगट में भी, और जहां आपको प्रगट में साधु समागम नहीं तो वहां उनकी आज्ञा है, उस आज्ञा पे मानो निरंतर नाम जप करना, ऐसे दिनचर्या बनाना, ऐसे चलना, शयन के समय ये चिंतन करना, जागृत के समय ऐसे चिंतन करना, ऐसे ऐसे कर्म करके भगवान को अर्पित करना। तो उनके जो आदेश हैं उन आदेश के अनुसार अगर हम चले तो हम रात दिन साधु समागम कर रहे हैं। समझ पा रहे हैं आप?
और चिंतन इस बात का था जैसे मतलब उनके सानिध्य में रहना ही मतलब कल्याण के लिए बेहतर है या फिर उनसे दूर उनकी वाणी पे चलना ही।
सानिध्य में तो निरंतर कोई रह ही नहीं सकता है, ये लोग भी नहीं रह रहे निरंतर। समय है सेवा से समय एकदम साधु एकांत रहता है। साधु के थोड़ी कि हर समय कोई बैठा है, ये तो बस चौबीस घंटे में बस यही दो ढाई घंटे का समय है, इसके बाद खत्म। यहाँ से जहाँ निकले अपनी कुटिया में गए तो सिटकिनी बंद, फिर किसी से न मिलना न जुलना, तो हर समय तो कोई नहीं रह सकता। हर समय आज्ञा पालन होती है। साधु समागम का सही माने में सेवन, आज्ञा शमन सुसाहिब सेवा, अपने साहब की आज्ञा का पालन करना। जैसे प्राय सत्संग में आज्ञा होती है, कोई व्यसन नहीं करना, पराई माता बहनों की तरफ गंदी दृष्टि मत करना, जो कर्म करना हो भगवान को अर्पित करना, हर समय नाम जप करते रहना, परहित की भावना में रहना, इसी में अपनी दिनचर्या को बनाओ, इसी में दिनचर्या को लगाओ, तो हर समय आपको याद रहेगा दिमाग में कि महाराज ने ये बोला था, संत जी ने ये बोला था, गुरु जी ने ये बोला। तो हर समय उन्हीं के चिंतन में तो हैं, उन्हीं की आज्ञा में तो हैं। अंदर से समीप रहना ये सबसे बढ़िया समीप रहना माना जाता है। और बाहर से तो ज्यादा देर समीप कोई भी साधु नहीं रखेगा, कोई भी नहीं रखेगा, कोई रह नहीं। साधु का एक स्वभाव होता है, वो असंग रहा है, एकांत सेवन किया है, तो सेवा भले समाज की मिली तो घंटा दो घंटा चार घंटा, बकाया इसके आगे नहीं रह सकता, इसके आगे जी नहीं सकता। उसका एकांत सेवन नशा है, असंगोहम पुरुषा। तो जब एकांत होगा तब कैसे साधु संग होगा? तब वो उनकी आज्ञा का पालन। अगर प्रगट में हम बैठे तब तो आनंद है ही, और जब हम उनसे दूर हैं तो उनकी आज्ञा के पालन में यही सच्चा साधु संग है। समझ पा रहे हैं आप?
सुशांत।